हेलो गाइस, आज हम पढ़ेंगे Foreign exchange rate के बारे में कि Foreign exchange rate क्या होती है, कैसे डिटरमाइन की जाती है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्टली देखो, पहले आपको पता होना चाहिए फॉरेन एक्सचेंज होता क्या है। तो फॉरेन एक्सचेंज क्या होता है, जैसे देखो अगर मैं कहूँ हमारी इंडिया की करेंसी को छोड़कर जितनी भी करेंसी है वो हमारे लिए क्या है, फॉरेन एक्सचेंज है, ठीक है। तो अगर मैं अपने, अ, हमारे जैसे इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो हमारे लिए फॉरेन एक्सचेंज क्या है, हमारी इंडिया की करेंसी, हमारी इंडिया की करेंसी क्या है, रुपीज़ है। तो रुपीज़ को छोड़कर बाकी जितनी भी कंट्री है ना उनकी करेंसी हमारे लिए क्या आती है, फॉरेन एक्सचेंज में आती है। अच्छा, अब then आता है Foreign exchange rate क्या होता है। Foreign exchange rate क्या होती है, is the rate at which one currency is exchanged for another. यानी जहाँ पर क्या होती है वो रेट जिस रेट के ऊपर एक करेंसी, अ, दूसरी करेंसी के बदले में जो चेंज की जाती है, एक्सचेंज की जाती है, ठीक है। जैसे मैं बोलूँ कि है ना एक डॉलर्स की वैल्यू है ना वो किसके बराबर है, जैसे एट प्रेजेंट की मैं बात करती हूँ seventy three point six six, यानी हम क्या कर रहे हैं, जो एक डॉलर की वैल्यू है वो किसके बराबर है, हमारे इंडिया के रुपीज़ के seventy three point six six, अ, रुपीज़ है उसके बराबर है, ठीक है। तो ये क्या होती है Foreign exchange rate क्या होती है, जहाँ पर एक करेंसी को दूसरी करेंसी के बदले में एक्सचेंज की जाती है, जिस रेट के ऊपर एक करेंसी दूसरी करेंसी के बदले में एक्सचेंज की जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, Foreign exchange rate है, ठीक है। जैसे एग्जांपल ले रखा है, exchange rate is a ratio between two money, ठीक है। If UK pound और five US dollar buy Indian good worth तो four hundred and two hundred and pound, ठीक है। तो इसमें बता रखा है कि जैसे यूके के जो पाँच पाउंड की वैल्यू है ना वो हमारे इंडिया के रुपीज़ के हिसाब से कितनी है, फोर हंड्रेड है। ऐसे ही जो फाइव यूएस डॉलर की वैल्यू वो किसके बराबर है हमारे इंडिया के टू फिफ्टी, ठीक है। तो बता रखा है कि जहाँ पर हम क्या होते हैं, एक्सचेंज रेट वो होती है जिस रेट के ऊपर एक करेंसी की वैल्यू दूसरी करेंसी की वैल्यू के साथ डिटरमाइन की जाती है, एक्सचेंज की जाती है। अच्छा, then आता है, अच्छा एक होता है, अ, एप्रिसिएशंस और एक होता है डेप्रिसिएशन, ठीक है। तो इसको देखो पढ़ते हैं, एप्रिसिएशन क्या होता है। मैंने पहले बोला कि है ना एक डॉलर की वैल्यू है ना वो, अ, लाइक सिक्सटी के बराबर है, ठीक है। यानी अब हमारे इंडिया के रुपीज सिक्सटी रुपीज है ना वो एक डॉलर के बराबर है, हमारे सिक्सटी रुपीज और यूएस के एक डॉलर है, ठीक है। अब एप्रिसिएशन क्या होता है, अगर मैंने बोला एक डॉलर है ना, अब उसकी वैल्यू कितनी होगी हमारे इंडिया के फिफ्टी रुपीज़ के बराबर होगी, तो इसको बोलेंगे हम करेंसी का एप्रिसिएशन। क्या बोलेंगे, एप्रिसिएशन। देखो पहले तो हमें क्या आते, कोई चीज़ खरीदने के लिए हमें सिक्सटी रुपीज़ देने पड़ते थे, यूएस से मान लो हम कोई चीज़ मंगा रहे हैं ना तो हमें कितने देने पड़ते थे, सिक्सटी रुपीज़ देने पड़ते थे, और अब हमें कितने देने पड़ रहे हैं, फिफ्टी रुपीज़ देने पड़ रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारी जो करेंसी है ना उसका क्या हो गया, एप्रिसिएशन हो गया, ठीक है। हमारी करेंसी की वैल्यू क्या होगी, बढ़ गई। देखो जैसे मैं बात करूँ, एक पेन है, है ना, और एक पेन, एक जो पेन है ना आ, उसकी वैल्यू मान लो ट्वेंटी रुपीज़ है। अब उसकी वैल्यू कितनी बढ़ जाती है? ट्वेंटी फाइव हो जाती है। तो मार्कर की वैल्यू में तो एप्रिसिएशन हो गया, लेकिन हमारी करेंसी की वैल्यू में तो क्या हो गया? डेप्रिसिएशन हो गया। पहले हमें उस मार्कर को ख़रीदने के लिए बीस रुपये देने पड़ते थे, है ना? लेकिन अब हमें कितने देने पड़ रहे हैं? ट्वेंटी फाइव रुपीज़ देने पड़ रहे हैं। तो यानी मार्कर की वैल्यू के अंदर तो क्या हुआ? एप्रिसिएशन हुआ, लेकिन करेंसी की वैल्यू में डेप्रिसिएशन हो गया। तो इसी तरह से हम इसको लेकर चल रहे हैं कि पहले हमारा एक डॉलर है ना, वो सिक्सटी रुपीज़ के बराबर हुआ करता था, है ना? अब मान लो वो फिफ्टी के बराबर हो गया। तो पहले हमें उस चीज़ को ख़रीदने के लिए सिक्सटी रुपीज़ देने पड़ते थे, अब फिफ्टी देने पड़ते हैं। तो इसका मतलब क्या है, हमारी करेंसी का क्या हो गया, एप्रिसिएशन हो गया। Then depreciation क्या होता है, जैसे अभी मैंने आपको मार्कर का एग्जांपल दिया था कि मान लो पहले एक यूएस डॉलर था ना, अब जैसे मान लो पहले क्या था, सेवेंटी रुपीज़ के बराबर था, है ना, अब किसके बराबर हो गया, seventy three point six six के हैं, ठीक है, एट प्रेजेंट वो seventy three point six six के हैं। तो अब ये क्या हो गया, डेप्रिसिएशन। पहले मुझे उस चीज़ को ख़रीदने के लिए ना सेवेंटी रुपीज़ देने पड़ते थे, अब कितने देने पड़ रहे हैं, seventy three point six rupees देने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो यानी हमारी करेंसी की वैल्यू के अंदर क्या हो गया, डेप्रिसिएशन हो गया, ठीक है। देन बात करते हैं foreign exchange market. Foreign exchange market क्या होती है? फॉरेन एक्सचेंज मार्केट वो होती है जहाँ पर क्या होता है, करेंसी को ख़रीदा और बेचा जाता है। जैसे देखो शेयर मार्केट होती है ना, शेयर मार्केट के अंदर क्या होता है, जैसे स्टॉक एक्सचेंज होता है जहाँ पर हम शेयर्स को खरीदते और बेचते हैं। ऐसे ही फॉरेन एक्सचेंज मार्केट होते हैं जहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर करेंसी है ना, करेंसी को ख़रीदा और बेचा जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट। तो foreign exchange market are the market in which one currency can be traded for another like the goods on market. इसकी तरह ही there are the buyers and seller. यहाँ पर भी क्या होते हैं, बायर्स और सेलर्स होते हैं फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में। They may be individual, individual भी हो सकते हैं, फर्म्स भी हो सकते हैं या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी हो सकते हैं। These buyers and seller meet and contact contact each other for the transaction. Such market have world wide coverage through modern technology. ठीक है, ठीक है। इस जो ये जो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट की जो कवरेज है वो ज़्यादा होती है क्योंकि मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इसमें यूज़ करते हैं हम। बिसाइड ट्रांसफ़र ऑफ फंड, यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो फंड्स का ट्रांसफ़र वो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में ईजिली कर सकते हैं। स्पेकुलेशन का बेनिफिट भी उठाया जाता है प्रॉफिट मोटिव के लिए, ठीक है, स्पेकुलेशन भी किया जाता है फॉरेन एक्सचेंज के अंदर। अब आती है एक्सचेंज रेट। तो एक्सचेंज रेट वही होती है जिस रेट के ऊपर क्या होता है, एक करेंसी को दूसरी करेंसी के बदले में एक्सचेंज किया जाता है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, एक्सचेंज रेट, ठीक है। अब एक होती है फिक्स एक्सचेंज रेट, ठीक है। फिक्स एक्सचेंज रेट वो रेट होती है जहाँ पर करेंसी की वैल्यू है ना, वो कौन डिटरमाइन करता है, वो करेंसी की वैल्यू जो मैनेज की जाती है ना, वो करती है हमारी गवर्नमेंट।
फिक्स एक्सचेंज रेट वो होती है जो जहाँ पर करेंसी की जो रेट है ना वो गवर्नमेंट के द्वारा डिटरमाइन की जाती है। इसमें एक थोड़ा सा माइनर सा पॉइंट अलग है। देखो अभी हम आगे फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट पढ़ेंगे। तो देखो फिक्स एक्सचेंज रेट एग्जांपल लेके चलते हैं। लाइक यहाँ पर क्या होता है, ये आपकी सप्लाई है और ये आपकी डिमांड है, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम कहाँ होता है, यहाँ पर होता है, ठीक है। अब मान लो अब गवर्नमेंट ने क्या करा, जो रेट है ना उसको बढ़ा दिया, रेट को बढ़ा दिया। अब आप बोलोगे कि एक्सचेंज रेट बढ़ गई, एक्सचेंज रेट बढ़ गई तो करेंसी का डेप्रिसिएशन हो गया। एक्सचेंज रेट बढ़ गई मतलब पहले एक डॉलर था वो सेवेंटी के बराबर था और अब एक डॉलर मान लो गवर्नमेंट ने डिटरमाइन कर दिया सेवेंटी थ्री के बराबर, तो हमारी करेंसी की वैल्यू एक्सचेंज रेट बढ़ गई ना, पहले सेवेंटी था अब सेवेंटी थ्री हो गया, तो एक्सचेंज रेट बढ़ गई। आप बोलोगे ये क्या हो गया, डेप्रिसिएशन। लेकिन इसमें थोड़ा सा ये होता है कि जब एक्सचेंज रेट की वैल्यू है ना वो गवर्नमेंट के द्वारा डिटरमाइन की जाती है ना, तब उसको हम डेप्रिसिएशन और एप्रिसिएशन नहीं बोलते हैं। तो इस केस के अंदर अगर मान लो जो आपकी जो रेट थी ना, एक्सचेंज रेट थी, वो आर से आर वन हो गई, ठीक है, तो वो आर से आर वन हो गई, तो यहाँ पर क्या हो गया, करेंसी का डिवैल्यूएशन बोलेंगे हम। क्या बोलेंगे, डेप्रिसिएशन नहीं बोलेंगे, क्योंकि फिक्स एक्सचेंज रेट के अंदर क्या होते हैं, जो एक्सचेंज रेट है ना वो गवर्नमेंट के द्वारा डिटरमाइन की जाती है। तो जब गवर्नमेंट के द्वारा डिटरमाइन की जाती है तो उस केस के अंदर हम एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन नहीं बोलते हैं, उस केस के अंदर हम डेप्रिसिएशन को क्या बोलते हैं, डी डिवैल्यूएशन, और एप्रिसिएशन को क्या बोलते हैं, रिवैल्यूएशन, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो एक्सचेंज रेट बढ़ गई ना, बढ़ गई ना, तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे कि जो करेंसी है उसका क्या हो गया, डिवैल्यूएशन हो गया। अब गवर्नमेंट है वो एक्सचेंज रेट को कम भी कम भी कर सकती है, मान लो are to कर दिया, ठीक है। तो अब इसका मतलब क्या है, अब हमारी क्या होगी फिफ्टी, मतलब हमारी मान लो फिफ्टी हो गई, एक्सचेंज रेट कम होगी, मान लो फिफ्टी हो गई, तो इसका मतलब क्या हो गया, हमारी करेंसी का एप्रिसिएशन हो गया। लेकिन फिक्स एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर हम है ना एप्रिसिएशन नहीं बोलेंगे, इसको हम क्या बोलेंगे, रिवैल्यूएशन, ठीक है। और यहाँ पर इसको हम क्या बोलेंगे, डिवैल्यूएशन, ठीक है। तो जब एक्सचेंज रेट है वो गवर्नमेंट के द्वारा डिटरमाइन की जाती है कि इसके अंदर फिक्स एक्सचेंज रेट के अंदर, तो वहाँ पर हम रिवैल्यूएशंस और वहाँ पर हम जो एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन नहीं बोलते, वहाँ पर हम बोलते हैं डिवैल्यूएशन और रिवैल्यूएशन, ठीक है। तो ये था आपका फिक्स एक्सचेंज रेट सिस्टम, ठीक है। तो fix exchange rates gives the exporter and importer greater certainty. वहाँ पर मतलब यहाँ पर क्या होता है कि स्टेबिलिटी लाने के लिए जो फिक्स एक्सचेंज रेट सिस्टम का यूज़ किया जाता है, मेनली जो डेवलपिंग कंट्री है वहाँ पर कई एक कंट्री है जहाँ पर फिक्स एक्सचेंज रेट सिस्टम का यूज़ किया जाता है। Major most major industrialised nation have floating exchange rate system.
जो है वो mainly floating exchange rate system का यूज़ करता है where the foreign floating exchange rate system में क्या होता है कि करेंसी की वैल्यू गवर्नमेंट डिटरमाइन नहीं करती, ठीक है? वहाँ पर करेंसी की वैल्यू है वो मार्केट फोर्सेस के द्वारा डिटरमाइन की जाती है मतलब जो आपकी डिमांड और सप्लाई है ना, उनके द्वारा जो है करेंसी की वैल्यू है वो डिटरमाइन है वो की जाती है। किसके अंदर? फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट सिस्टम में। लेकिन फिक्स एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर आपकी करेंसी की वैल्यूज़ है वो गवर्नमेंट डिटरमाइन करती है, ठीक है? अब देन आता है फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम। तो फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम में क्या होता है कि जहाँ पर करेंसी की वैल्यूज़ है ना वो किसके द्वारा डिटरमाइन होती है? आपकी मार्केट फोर्सेज, यानी मार्केट फोर्सेज का मतलब है डिमांड और सप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पर करेंसी की वैल्यू जो डिटरमाइन होती है वो आपकी डिमांड कि भाई कितनी उसकी डिमांड है, कितनी फॉरेन एक्सचेंज की डिमांड है और कितनी सप्लाई है, उसके अकॉर्डिंग है वो जो एक्सचेंज रेट है वो डिटरमाइन है वो की जाती है, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर एक होती है प्योर फ्लोटिंग और एक होती है मैनेज्ड फ्लोटिंग। प्योर फ्लोटिंग तो वो होती है जहाँ पर ऑफिशियल परचेजिंग और सेलिंग नहीं होती है, लेकिन मैनेज्ड फ्लोटिंग देखो क्या होती है कि देखो अगर हम बात करें कि फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर है ना करेंसी की वैल्यूज़ है वो मार्केट की डिमांड और सप्लाई के अकॉर्डिंग डिटरमाइन की जाती है। लेकिन कई बार क्या होता है ना कि गवर्नमेंट भी उनके अंदर क्या कर देती है, जो इंटरफेयर कर देती है, जिसके कारण करेंसी की वैल्यूज़ मार्केट की डिमांड और सप्लाई के अकॉर्डिंग है प्रॉपर डिटरमाइन नहीं हो नहीं हो पाती, तो उसको हम बोलते हैं मैनेज्ड फ्लोटिंग और उसको डर्टी फ्लोटिंग भी बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है देखो, डर्टी मैनेज्ड फ्लोटिंग का मतलब क्या होता है, the those flexible exchange rate where at least some official intervention, ठीक है, जहाँ पर क्या होता है गवर्नमेंट इंटरफेयर कर देती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम, ठीक है। अब अगर आप बात करें कि फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर किस तरह से डिटरमाइन होता है, देखो कि जब आपकी मार्केट की डिमांड और सप्लाई है ना दोनों बराबर हो जाता है, यहाँ पर आपका इक्विलिब्रियम होता है, ठीक है। यहाँ पर आपका क्या होता है, इक्विलिब्रियम होता है जब मार्केट की डिमांड और सप्लाई दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाए। अब मान लो एक्सचेंज रेट बढ़ जाती है, एक्सचेंज रेट बढ़ गई तो क्या हो गया, इस केस के अंदर आपकी जो डिमांड है वो सप्लाई से कम है, यानी सप्लाई ज़्यादा है डिमांड से, ठीक है। देखा ना आपने, एक्सचेंज रेट बढ़ गई तो आपकी सप्लाई है वो इतनी हो गई, ठीक है, और एक्सचेंज रेट है वो एक्सचेंज रेट है वो कम हो गई तो आपकी इस केस में क्या होगी, डिमांड ज़्यादा हो गई, ठीक है। इस केस में जो आपका ये वाला कर्व है यानी जो डिमांड वाला कर्व है ये ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो जो आपकी जो करेंसी है उसकी वैल्यू कहाँ डिटरमाइन होती है, जहाँ जहाँ पर आपकी फॉरेन एक्सचेंज की डिमांड और फॉरेन एक्सचेंज की सप्लाई है वो दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाती है, ठीक है। तो वहाँ पर फॉरेन एक्सचेंज रेट है, यहाँ पर क्या हो गया, इक्विलिब्रियम होगा, क्योंकि इस केस के अंदर तो क्या है, सप्लाई ज़्यादा है डिमांड के, और इस केस में क्या है, डिमांड ज़्यादा सप्लाई के, तो कहाँ डिटरमाइन हुआ, जहाँ आपकी डिमांड और सप्लाई है दोनों एक दूसरे के बराबर है, वहाँ पर आपका फॉरेन एक्सचेंज रेट है वो डिटरमाइन होता है, ठीक है। तो इसकी आगे को थ्योरी वगैरह भी अभी और बच रही है कि थ्योरीज क्या होती है फॉरेन एक्सचेंज की, तो इसको हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.